हेलो एवरीबॉडी, मैं धर्मेंद्र कुमार आपके अपने चैनल GK देखो बाई DK में आप सभी का स्वागत है। और आज आपके सामने में ऐसी वीडियो लेकर आए हैं UDISE प्लस से संबंधित, जिसमें आजकल हम स्टूडेंट डाटा फीड कर रहे हैं। तो हमारे सामने या हमारे शिक्षकों के सामने एक समस्या आ रही है, उस समस्या को लेकर मैं एक वीडियो लेकर आपके सामने आया हूँ। इस वीडियो में बताएंगे आपको कि वो कौन सी समस्या है, समस्या के बारे में हमें कब पता लगता है, जब हम उस फॉर्म को पूरा कंप्लीट कर लेते हैं और सेव करने की पोजीशन में आते हैं या फिर अगले सेगमेंट में बढ़ते हैं, तो हमें कंप्यूटर रोक देता है और क्या-क्या लिखा आता है जहां हम डेट ऑफ बर्थ भरते हैं और जहां हम फॉर्म को कंप्लीट करने के लिए सेव बटन पे क्लिक करते हैं, उसके बाद क्या लिखा आता है ये आपने थंबनेल में देख लिया होगा, ऐसा कुछ लिखा आता है। तो चलिए, ऐसा लिखा आता है नहीं आता है, आपके सामने हम एक बच्चे का डाटा भरकर मैं आपको दिखा रहा हूँ जिसकी उम्र कक्षा के अनुसार नहीं है। तो चलिए मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन में चलते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं। ये रहा गूगल, और गूगल को यहाँ टच कर देते हैं और यहाँ भर लेते हैं UDISE प्लस, ठीक है, और यहाँ क्लिक कर लेते हैं। यहाँ क्लिक करने के बाद फिर आप चलेंगे नीचे, यहाँ लिखा हुआ है स्टूडेंट मॉड्यूल, यहाँ क्लिक कर देंगे। फिर नीचे जाएंगे, यहाँ क्लिक कर देंगे, ठीक है, और यहाँ यूजर आईडी भर देंगे अपना स्कूल का डाइस कोड, यहाँ पासवर्ड भर देंगे, कैप्चा भर देंगे और यहाँ लॉगिन कर देंगे, ठीक है। पासवर्ड और कैप्चा और UDISE प्लस भरने के बाद हम यहाँ नीली पट्टी पर लॉगिन कर दें, यहाँ एंटर बटन पर क्लिक कर दें, एक ही बात है। यहाँ पहुँच जाएंगे हम UDISE प्लस के पेज पर, जहाँ हम बच्चों का डाटा फीड करते हैं। फ़ोन कर लेते हैं डेस्कटॉप साइट पर, ठीक है। और आप देखिए मुझे किस क्लास में बच्चे की एंट्री करनी है, उस क्लास के सामने ही मुझे यहाँ मिल जाएगा ऐड स्टूडेंट, ठीक है। तो मुझे करनी कक्षा छः में एंट्री करनी है, बच्चे की डाटा फीड करना है, तो यहाँ क्लिक कर दूंगा और कुछ इस प्रकार से एक फॉर्म हमारे सामने खुलकर आ जाएगा। देखो इसे, ये खुलकर आ जाएगा। यहाँ बच्चे का नाम लिखेंगे, जो बच्चे का नाम होगा, ठीक। यहाँ बच्चे की आ जाएगी डेट ऑफ बर्थ, हम भर देंगे डेट ऑफ बर्थ क्या है, फटाफट आगे बढ़ाते रहेंगे। फादर्स का नाम हो गया है, ये आधार कार्ड का नंबर लिख देंगे यहाँ, आधार कार्ड का नंबर यहाँ इसका लिख देंगे, एड्रेस भर देंगे।
एड्रेस का विशेष ध्यान दें कि एड्रेस जो है आपका वो ट्वेंटी लेटर से कम नहीं होना चाहिए, ग्रीन हो जाता है, वरना रेड रहता है। ट्वेंटी लेटर से अगर कम रहा आपका पता एड्रेस तो ये रेड रहता है, और जहाँ ट्वेंटी लेटर्स आप कंप्लीट हो गए तो तुरंत ये हरा कलर में हो जाता है। ठीक है, आगे चलते हैं, बच्चे का मोबाइल नंबर भर लेते हैं, भर ले मोबाइल नंबर, सोशल कैटेगरी भर लेते हैं, बच्चा बीपीएल में है वो भर लेते हैं, ये नो रहेगा, आउट ऑफ स्कूल नहीं है, ये हो गया है। फिर आप इस साइड में आ जाइए, यहाँ जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे, यहाँ मदर्स का नेम लिख देंगे, अब मैंडेटरी नहीं है। यहाँ आधार में नाम क्या है बच्चे का वो लिख देंगे, जो आपके रिकॉर्ड में पिन कोड लिख देंगे, मदर टंग यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे, मदर टंग, ये आगे हिंदी हिंदी माइनॉरिटी सेलेक्ट कर लेंगे, ये एन ए में आ जाएगा। ठीक है, अंत्योदय में नहीं है, सी डब्ल्यू नहीं है, ये यस है। ठीक है, अब आप यहाँ देखिए, जैसे हम सेव करते हैं यहाँ तो ये तो लिखा जाता है, देखो जब हम सेव करने की कोशिश करते हैं, यहाँ बच्चे का नाम, पिता का नाम, मम्मी का नाम, डेट ऑफ बर्थ लिखी आ जाती है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। जैसे हम कंफर्म पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस प्रकार लिखा आ जाता है। ये देखिए, जैसा आपने थंबनेल में देखा होगा, some mandatory fields value are incorrect और मिसिंग, ऐसा लिखा आता है। और जहाँ हम डेट को डेट ऑफ बर्थ भर रहे थे, देखो यहाँ, यहाँ क्या लिखा हुआ है, age is not according to the class as on session start date. आप देख रहे हैं कि आठ चार दो हज़ार तेरह है, आठ चार दो हज़ार तेरह है। अगर इस बच्चे की डेट कक्षा छः में है बच्चा, इसकी एक चार दो हज़ार तेरह होती तो इस फार्म को कंप्यूटर ले लेता, ये फार्म आगे बढ़ जाता। लेकिन बच्चे की डेट जो है, डेट ऑफ बर्थ जो वो आठ चार दो हज़ार तेरह है। अगर ये एक चार दो हज़ार तेरह होती तो ये करेक्ट नाइन वर्ष की होती, पूरे नौ साल की हो जाती। कक्षा छः में बच्चे की नौ साल उम्र कंप्लीट होनी चाहिए, नौ साल कंप्लीट होनी चाहिए कक्षा छः में। और ये आठ दिन या सात दिन लगा लीजिए ज़्यादा है तो ये कंप्यूटर इसको नहीं लेगा। ये समस्या हर क्लास में आएगी। कक्षा एक में पाँच साल कंप्लीट होनी चाहिए, दो में छः, हैं, तीन में सात, चार में आठ, ऐसे। और सिक्स में आपकी नौ साल कंप्लीट होनी चाहिए, सेवन्थ में ग्यारह साल कंप्लीट होनी चाहिए, आठ में बारह साल कंप्लीट होनी चाहिए, नौ में तेरह साल कंप्लीट होनी चाहिए और टेंथ में चौदह साल कंप्लीट होनी चाहिए, अन्यथा ये फॉर्म को नहीं पकड़ेगा। तो ये थी एक समस्या जो हमारे स्टूडेंट डाटा भरने में आ रही है। ये समस्या का अभी तक कोई समाधान नहीं हुआ है, भविष्य में होगा या नहीं होगा वो आने वाला समय बताएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद। जय हिंद।